Recurrent neural network क्या होते हैं और recurrent neural network क्यों यूज़ किए जाते हैं, इनके बारे में हम आज से ऑनवर्ड डिस्कस करेंगे। आपने एनएलपी का नाम सुना होगा जिसको हम नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग बोलते हैं, और आपने टाइम सीरीज एनालिसिस का भी नाम सुना होगा जिसमें हम टाइम की बेस पे किसी भी डेटा को एनालाइज किया जाता है, आ, करते हैं। अब इन दोनों किस्म के एनालिसिस के लिए कुछ स्पेसिफिक किस्म के न्यूरल नेटवर्क यूटिलाइज किए जाते हैं जिन्हें हम बोलते हैं recurrent neural network. और recurrent neural network से भी आगे एक और होता है जिसको हम लॉन्ग शॉर्ट टर्म मेमोरी वाले न्यूरल नेटवर्क्स बोला जाता है या एल एस टी एम मॉडल बोलते हैं। उसके भी आगे हमारे पास होता है गेटेड रिकरेंट यूनिट्स। ये कुछ ऐसे नाम हैं जो आने वाले दिनों में आपके दिमाग के अंदर बहुत ज़्यादा हलचल करने वाले हैं, because we are going to start from today onwards R N N यानी कि recurrent neural network. सबसे पहली बात, recurrent neural network होते क्या हैं और इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। And then we will move towards kind of time series analysis using recurrent neural networks. Time series analysis के अंदर जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। And then at the end हम recurrent neural network से एक प्रॉपर एक प्रोजेक्ट करने वाले हैं जिससे हम टाइम सीरीज को डेटा को देखेंगे और उससे भी आगे हम recurrent neural network के थ्रू एनएलपी के टास्क को सरंजाम देने वाले हैं, जिसमें हम ट्विटर का एनालिसिस कर सकते हैं सेंटिमेंट्स का, या ब्रेकिंग न्यूज़ का एनालिसिस कर सकते हैं, या डिजास्टर डिटेक्शन का एनालिसिस कर सकते हैं। अगर किसी ने ट्वीट किया है डिजास्टर के बारे में तो क्या वो ट्वीट ट्रू है या नहीं, फिर इस तरह के और भी काफ़ी काम कर सकते हैं। अब न्यूरल नेटवर्क और recurrent neural network और इससे आगे जितनी भी टाइप्स हैं इनके बारे में डिस्कशन से पहले आज मैं आपको एक छोटी सी नोटबुक दिखाऊंगा जिसके अंदर recurrent neural network किस तरीके से अप्लाई किए जाते हैं वो डिस्कशन करने वाले हैं। एंड फिर आज के बाद आपको सारी की सारी रिकॉर्डिंग वीडियोस की और साथ में लेक्चर्स लाइव मिला करेंगे recurrent neural network पे। तो अगर आप रेडी हैं तो स्टार्ट करते हैं। मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ। ये हमारे पास जनाब स्क्रीन है और आपको पता है कि यहाँ पे Deep Learning के अंदर हमने सिक्स, सेवन और एट तीन हमने नोटबुक्स ऑलरेडी अपलोड कर दी हुई हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इन तीन नोटबुक्स के अंदर आपका पूरे का पूरा recurrent neural network जो है वो छुपा हुआ है। अब recurrent neural network और L S T M plus G R U ये तीन नोटबुक्स आपके सामने आएंगी। अब पहली नोटबुक पे मैं क्लिक करता हूँ जो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे अपलोड कर दी हुई है और इसको मैं गिटहब के ऊपर पुश भी कर दूंगा। Recurrent neural network के अंदर आपके पास एल एस टी एम्स भी होते हैं और गेटेड रिकरेंट यूनिट्स भी होते हैं, ठीक है। ये तीन किस्म के न्यूरल नेटवर्क्स हैं जिनको हम पढ़ने वाले हैं। But first we will see के recurrent neural network किस तरीके से python के अंदर इंप्लीमेंट होते हैं। इसके कोड को समझेंगे, then it will be easier for you to understand कि इंप्लीमेंट करना कोई मुश्किल नहीं है। We just need to be careful about the things जो हम इसमें यूटिलाइज करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम क्या है, हमने ये तीन लाइब्रेरीज जो इंपॉर्टेंट हैं इनको इंपोर्ट कर लेना। Import NumPy as NP, TensorFlow, और टेंसरफ्लो के अंदर से डेंस और सिंपल आरएनएन का एक जो फंक्शन है उसे इंपोर्ट कर लेना है और साथ में सिक्वेंशियल को। ये मैं इसको रन करता हूँ जस्ट टू सी कि हमारा अगर नेटवर्क सही तरीके से काम कर रहा है और हमारी इंस्टॉलेशंस बहुत अच्छे तरीके से चल रही हैं। It will give us this green tick. ये पहली इंडिकेशन होती है कि आपकी बुक जो है वो सही चलेगी, नोटबुक। अब यहाँ पे ये न्यूरल नेटवर्क का स्टार्ट जो हमने शुरू किया है अभी, इससे आगे आप क्या करते हैं, कोई भी एक रैंडम डेटा जो है उसे जनरेट करते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैंने रैंडम डेटा जनरेट किया है और इस डेटा को जनरेट करने के बाद we can have a look into this data. ये रैंडम डेटा हमारे पास एक्स का भी है और ये सारे का सारा डेटा है, ठीक है। और अगर इसकी शेप मैं आपको दिखाऊं, it has a shape of this kind of thing. So we have 100 by 10 by 1 X shape and 100 की हमारी जो वाई शेप है, यानी कि एक्स शेप के अंदर हमने रैंडमली 100 चीज़ें जो हैं वो ले ली हैं और उसको 10 से मल्टीप्लाई कर किया जाए तो 100 बाई 10 हमारे पास रोज़ वर्सेस कॉलम आप कह सकते हैं और 1 है। और ये सेम डेटा हमारा इमेजेस का भी हो सकता है which we were working on, and these are the labels, ठीक है। तो हमारे पास एक्स डेटा है और ये लेबल्स हैं हमारे पास। हमने ये देख लिया कि रैंडम डेटा जनरेट हो गया। अब इस रैंडम डेटा के ऊपर हम मॉडल को लगाते हैं और believe me it's very easy to run, uh, R N N on, on any kind of data set. और किस साइड पे डेटा, डेटा सेट पे ज़्यादा लगता है वो मैंने आपको बता दिया, टाइम सीरीज़ का डेटा होता है उस पर लगता है, but we will see now. First हम अंडरस्टैंड कर लें। हमने मॉडल को कंपाइल करना है। सिंपल आर एन एन के अंदर 32 न्यूरॉन्स हमने बनाए। इनपुट शेप हमने जो हमारी शेप थी ऑफ दिस थिंग ये हमने दे दी। ये इतने कॉलम है हमारे तो उतने इनपुट शेप आ गई। तो हमारे पास 32 न्यूरॉन्स हैं, 32 स्टार्ट किया हमने और एट द एंड हम सिग्मॉइड फंक्शन में बाइनरी क्लासीफाई कर रहे हैं चीज़ों को। और हमें कैसे पता लगा कि बाइनरी क्लासीफाई करना है? अगर मैं वाई को यहाँ पे प्रिंट करूँ तो हमारे पास लेबल्स जो हैं वो बाइनरी क्लासिफिकेशन के हैं। और यूजुअली ये लेबल्स जो हैं ये बेसिकली मैंने ऑलरेडी रैंडम डेटा पे जनरेट कर दिए थे, 0 2 का और साइज इसका 100, ठीक है। 0 का मतलब है स्टार्ट करना है और बाद में दो वैल्यू वाला हमारे पास, अ, रैंडम इंटीजर होना चाहिए जो 0 और 1 ही है और साइज इसका 100 होना चाहिए। तो हमने एक्स वाई रैंडमली जनरेट करके यहाँ पे मॉडल बना लिया सिग्मॉइड फंक्शन के साथ। जो सिंपल एडिशन हुई है वो सिंपल आर एन एन की हुई है इसमें, that's it. Convolutional two D network की बजाय हम सिंपल आर एन एन यूज़ करेंगे, मॉडल को कंपाइल करेंगे, सेम वही Adam and binary cross entropy plus आपकी accuracy, and then you will fit the model with the same thing जो आप पहले करते आए हैं और मॉडल को इवैल्यूएट करेंगे, and then you can also plot the model. मैं इसको रन करता हूँ and then you will have an idea कि आपके पास जो 10 के 10 ईपॉक्स हैं फॉर सिंपल आर एन एन वो रन हो रहे हैं, क्योंकि डेटा बहुत छोटा है तो ये आपके पास इस तरीके से ये रन हो जाता है। This is how you can run R N N on simple data set या किसी भी किस्म का जो डेटा सेट है आपका उसके ऊपर आप recurrent neural network को रन कर सकते हैं। We will see in details कि आर एन एन होते क्या और किस तरीके से आती हैं। मैं सिर्फ आपको एक गो थ्रू दे रहा हूँ कि इसको कंपाइल करना कोई मुश्किल नहीं है। Similar thing happens with L S T M. This is long short term memory. ये special kind of R N N होता है जो कैपेबल होता है long short long term dependent को डिपेंडेंसीज को रीड करने के लिए। हम इसके लिए इस तरीके से एल एस टी एम को इंपोर्ट करते हैं फ्रॉम लेयर्स, ठीक है। सिंपल आर एन एन की बजाय हम एल एस टी एम को कर लेंगे। और हमने यहाँ पे फ्लाइट पैसेंजर्स का डेटा ऑलरेडी ले लिया which is a time series data, और इस डेटा को हम देखते हैं पहले, फिर आगे लेके चलते हैं कि ये मॉडल क्या कहता है। तो मैं इस मॉडल को सेपरेट कर लेता हूँ यहाँ से, so I can show you.
सो, हमारे पास ये वाला डेटा है जो हम लोड कर रहे हैं, डी एफ डॉट हेड अगर मैं इसको करूं, मैंने इसको रन किया, now it will show me the data. ये मेरे पास डेटा है, ठीक है, ये हमारे पास डेट्स हैं और ये वैल्यू है। वैल्यू क्या है कि फ्लाइट के जो हमारे पास पैसेंजर्स थे उनकी वैल्यू है, ठीक है, कितने नंबर ऑफ पैसेंजर्स ट्रेवल किए हैं फ्रॉम ईच डेट, ठीक है। तो हमारे पास टाइम सीरीज का डेटा है और अगर मैं इसकी शेप देखूं, डी एफ डॉट शेप, ये हमारे पास है 144 थी। सो 144 दिन का डेटा हमारे पास मौजूद है कि कितने लोग ट्रैवल किए हैं हर एक दिन। तो फ्लाइट पैसेंजर्स का ये डेटा, टाइम सीरीज का डेटा है। And now we are going to run L S T M on time series data. Obviously हमें डेटा को स्प्लिट करना होगा ट्रेन डेटा साइज में और टेस्ट डेटा साइज में, and we can do, uh, by using some kind of iloc function, क्योंकि इसके अंदर डिफरेंट होगा काम। We will learn in, into this, we will learn this thing in a nice way. और फिर हमने नॉर्मलाइज करना होता है, फिर डेटा को सीक्वेंस के अंदर चेंज करना होता है, एंड एट द एंड हमारे पास शेप जो है इनपुट सैम्पल्स की उसे बनाएंगे, मॉडल को डिफाइन कर लेंगे, and at the end model को कंपाइल करके हम हिस्ट्री के साथ इसे प्लॉट कर लेंगे। So something like this will happen. 100 epochs चलेंगे। अगर आपके पास जीपीयू है then it will be really fast, GPU नहीं है तो it will be little bit slow, लेकिन क्योंकि रेक्टेंगुलर डेटा है तो हमारे पास इतना मसला नहीं बना। And this is how you can plot your actual versus predicted data. Time series के जो प्लॉट होते हैं वो कुछ इस तरीके से लाइन प्लॉट की तरह होती हैं। So we can run time series analysis on using L S T M. L S T M के बाद हमारे पास और भी नेक्स्ट लेवल की डेटा जनरेशन भी हम कर सकते हैं, and then we can do a lot of things on, uh, kind of data जो हमारे पास मौजूद है, एन एल पी का डेटा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर गौर करें एल एस टी एम और सिक्वेंशियल है, यहाँ पे हमने क्या किया, एक टेक्स्ट लिया है, सैम्पल टेक्स्ट डेटा है हमारे पास, hello world, this is a simple text example for R N N. हमने ये डेटा लेके इसके ऊपर अपना एल एस टी एम रन किया और कैटेगोरिकल डेटा है हमारे पास, तो कैटेगोरिकल लॉस इंट्रोपी जो हमारे कैटेगोरिकल क्रॉस इंट्रोपी हमारे पास आ गया, and then we run something with argmax function. और हम क्या कर सकते हैं, हम बेस्ड ऑन दैट यहाँ पे L S T M on N L P run, run कर सकते हैं, which we are going to learn in upcoming days by the way. So just to show you कि हमारे पास एल एस टी एम के कई फंक्शंस होते हैं and most of the functions I mention here. और यहाँ पे अगर आप चेक करें तो हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म का इससे डेटा जनरेट हो सकता है, and then we can run a lot of other task on N L P task, but we will see in future how we are going to do. फिर हमारे पास आते हैं गेटेड रिकरेंट यूनिट्स। ये same N L P, um, same time series की तरह इस पे काम होता है, लेकिन ये गेटेड रिकरेंट यूनिट्स होते हैं। Other than L S T M they perform in different kind of scenario. So same तरीकाकार है, सिर्फ एल एस टी एम के बजाय हम मॉडल के अंदर जी आर यू यूज़ कर लेंगे, जिसे ग्रू भी बोला जाता है, इसको गेटेड रिकरेंट यूनिट्स कहते हैं, और इनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे इन आर डेटा सेट। मैं इसको रन करता हूँ and then you will see an output at the end. और इस तरह की आउटपुट जो है ये हमें बेसिकली गेटेड रिकरेंट यूनिट्स के थ्रू मिलती है, which you can have a look, और आपको पता लग जाता है कि आपका डेटा मोर एक्यूरेट पैटर्न्स आपको बता रहा है due to gated recurrent units. तो ये तीन किस्म के जो न्यूरल नेटवर्क्स है we are going to use. मैं यहाँ पे इग्नोर वार्निंग कर दूँ, ignore warnings, so warnings will not show up, और इसको मैं सभी को रन करता हूँ और ये नोटबुक आपके सामने आ जाएगी। What we are going to do in upcoming days, इन चीज़ों पे हम रियल लाइफ प्रोजेक्ट करने वाले हैं, रियल टाइम प्रोजेक्ट करने वाले हैं। We are going to use a library called Yahoo Finance. वहाँ से डेटा को हम फेच करेंगे, लाइव डेटा को। सो स्टॉक मार्केट के डेटा को लाइव फेच करेंगे और स्टॉक मार्केट के डेटा पे ऊपर हम काम भी करेंगे। जब हम स्टॉक मार्केट का डेटा लेंगे, वो स्टॉक मार्केट का डेटा एक टाइम सीरीज का डेटा होता है। हम 10 साल का, 5 साल का, 6 साल का, 20 साल का डेटा निकाल के स्टॉक मार्केट को प्रिडिक्ट करेंगे। Then in future on time series analysis, we are also going to learn forecast model from Meta, which is called Prophet model. उसको भी हम रन करेंगे। And there are some pre-trained model जो टाइम सीरीज के एनालिसिस में आपको हेल्प आउट कर सकते हैं। एल एस टी एम ग्रू हो गया, इस तरह का हमारे पास जो है, अ, आर एन एन है, फिर हम टाइम सीरीज के जो मॉडल है उनको देखेंगे। इसके अलावा we are going to also run some models called ARIMA and then SARIMA model. These models are very important when you are going to run time series analysis. So आज से time series plus NLP के टास्क स्टार्ट होने वाले हैं। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ ट्यून करके रखिएगा, क्योंकि हम रियल टाइप प्रोजेक्ट करने वाले हैं, रियल लाइफ डेटा उठा के उस पर प्रोजेक्ट्स करने वाले हैं और फ्यूचर प्रेडिक्शन करने वाले हैं about stock market, about other market, and we will think about many other things as well when we are working on these time series projects. I am hopeful कि आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। अब करना क्या है हमने और कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं to think about and to run learn about. जो मेन चीज़ है इंपॉर्टेंट, आपको सारे के सारे लेक्चर एक प्लेस पे मिलेंगे, because most of the lectures we are going to use here are actually we will upload on something. Let me share my screen first. जो लेक्चर हम अपलोड करेंगे आपके सामने, यस, ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है, ठीक है। आप गूगल पे जाएंगे, गूगल पे जाने के बाद आप यहाँ पे लिखेंगे codanics, codanics डॉट कॉम की वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे आपने जाने के बाद ये codanics के मेन पेज पे चले जाना है। मेन पेज पे जाने के बाद आपको यहाँ पे 6 months of data science and AI का कोर्स मिलेगा। ये टोटली फ्री है सभी के लिए, so you don't need to pay anything, you just need to enroll. नहीं भी इनरोल करवाते, everything is free of cost available here. यहाँ पे डे 117 से ऑनवर्ड्स आपको सारे लेक्चर्स जो हैं वो आर एन एन के, एल एस टी एम के और ग्रू के और टाइम सीरीज़ के मिलने वाले हैं। सो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप इसको रेगुलरली विजिट करते रहें इस वेबसाइट को। Every lecture will be uploaded directly there. Most of the times we will see also you, uh, we will see you also in live lectures every day at 9:30 p.m. Pakistani time. लेकिन हमारे ज़्यादातर लेक्चर्स यहाँ पे रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको मिलेंगे बिकॉज, uh, समटाइम्स मेरे पास रात को टाइम होता है, समटाइम्स दिन टाइम टाइम होता है, तो I will record those lectures meanwhile. यहाँ तक अगर आपको क्लियर हो गया, so I can also put this whole course link in the description as well. You can find in the description, otherwise you can find out all the lectures here. और अगर आप deep learning के बारे में, machine learning के बारे में, मैथमेटिक्स के बारे में, स्टैटिस्टिक्स के बारे में, डेटा साइंस के बारे में, बेसिक ईडीए एनालिसिस के बारे में, डेटा विजुअलाइजेशन के बारे में कुछ भी सीखना चाहते हैं तो ये छः माह का कोर्स आपके लिए फ्रीली अवेलेबल है, जिसका लिंक मैंने अभी कमेंट सेक्शन में भी दे दिया और डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। यहाँ तक के लिए इतना ही, मिलते हैं इंशाल्लाह कल को। और अभी मैं सारे के सारे लेक्चर्स आपको अपलोड करके और डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर, डिस्कॉर्ड के सर्वर के अंदर मैसेज कर दूंगा। Then you can start learning on what is R N N, what is L S T M, what is G R U and what are other models which can help us in time series analysis. इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।